Hello friends, welcome to study tricks. इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं Railway NTPC और Group-D के लिए General Science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक को सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी का पार्ट नंबर 16। इससे पहले बायोलॉजी के 15 पार्ट बना दिए, नहीं देखे उन्हें भी आप देख सकते हैं। और फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी पूरी लगभग बुक कंप्लीट करा चुका हूँ, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये गलती से लास्ट क्वेश्चन है जो जिसमें पहला दिख गया तो मैं पहले करा देता हूँ इसे, कोई बात नहीं। तो दिया गया है आपातकालीन कालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? तो कौन सा होता है? एड्रीनलिन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, न्यूनतम अधात्री मैट्रिक्स वाला एक संयोजी ऊतक है। दोस्तों कौन सा है? स्नायु। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों संयोजी ऊतक की कोशिकाएं आपस में कम जुड़ी होती हैं और अंतरकोशिकीय अधात्री मैट्रिक्स में धसी होती हैं, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, धारीदार पेशियां होती हैं। तो धारीदार किसमें पेशियां होती हैं? आपको इसको ध्यान रखना है, बहुनाभिक होती हैं। धारीदार पेशियां बहुनाभिक होती हैं। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये कशेरुकी कंकाल से जुड़ी होती हैं। ये पेशियां लंबी समांतर बेलनाकार रोशों की बनी होती हैं, आप ये भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारी मांसपेशियों में अधिक ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन हृदय की गति को बढ़ा देता है? तो दोस्तों कौन बढ़ा देता है? एड्रेनालाइन। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, आपको इसको ध्यान रखना है। दोस्तों एड्रीनल ग्रंथियों से स्रावित वाला हार्मोन है जो शरीर के उत्तेजित होने पर स्रावित होता है, आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो अस्थियों, दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजी ऊतक द्वारा जुड़ी हो सकती है जिसे कहा जाता है। दोस्तों उसे हम क्या कहते हैं? स्नायु। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारे कानों में की उपस्थिति के कारण जो एक प्रकार का संयोजी ऊतक है कानों को मोड़ा जा सकता है। तो किसे मोड़ा जा सकता, किस कानों में? तो आपको ध्यान रखना है, हमारे कानों में उपस्थितियों की उपस्थिति के कारण क्या करते हैं, इस वजह से हम कान को मोड़ सकते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य कान में मौजूद तीन हड्डियों के नाम क्या हैं? दोस्तों मध्य कान में जो तीन हड्डियां पाई जाती हैं उनके नाम क्या होते हैं? Hammer, anvil, stirrup. Option number हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मांसपेशियों का वो भाग जो संकुचन उत्पन्न करने के लिए सिकुड़ता है कहलाता है। तो दोस्तों क्या कहलाता है? आपको इसको ध्यान रखना है, एक्टिन। तो क्या कहलाता है? एक्टिन कहलाता है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य शरीर में द्विशीर्षिक मांसपेशियां कहाँ स्थित होती हैं? दोस्तों कहाँ पर स्थित होती हैं ये? बाहा में। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मायोसिन और एक्टिन क्या है? दोस्तों मायोसिन और एक्टिन क्या होते हैं? मांसपेशी प्रोटीन। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। साइकोलेमा वो झिल्ली है जो डैश को कवर करती है। तो दोस्तों किसको कवर, कवर करती है? मांसपेशी तंतु को कवर करती है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर में पाई जाने वाली हड्डी नहीं है? तो कौन सी नहीं है इनमें? एक्स। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो एक्स मानव शरीर में पाई जाने वाली हड्डी नहीं है, जबकि स्टरप, एनविल और एक्स हैमर क्या है? पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नी कैप को क्या कहा जाता है? दोस्तों नी कैप को हम क्या कहते हैं? आपको इसको ध्यान रखना है, पलिया। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अस्थिबंध लिगामेंट द्वारा जुड़े होते हैं? तो किसके द्वारा जो कौन जुड़ा होता है? हड्डी हड्डी से, हड्डी से हड्डी जुड़ती है, उसे हम क्या कहते हैं? Ligament. Option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वृषणों से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? दोस्तों वृषणों से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? टेस्टोस्टेरोन। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा हार्मोन रक्त शर्करा को बहुत कम होने से बचाता है? तो कौन बचाता है? गिला ग्लूकागन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, जिसे हम कहते कहते हैं ग्लूकोगोन। हार्मोन रक्त शर्करा को बहुत कम होने से बचा लेता है। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। इसमें थोड़ा लिखा हुआ गलत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। डैश मनुष्यों में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। तो कौन से मनुष्यों में, मतलब इनमें बताना है कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है मनुष्य के अंदर। तो आपको ध्यान रखना है यकृत मनुष्यों में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? दोस्तों क्या आवश्यक है, आपको इसको ध्यान रखना है, आयोडीन। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंसुलिन हार्मोन का स्रावण से होता है। तो इंसुलिन हार्मोन का स्रावण किससे होता है? आपको इसको ध्यान रखना है दोस्तों, किससे होता है? अग्नाशय से। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियों को भी कहा जाता है। दोस्तों क्या कहा जाता है? वाहिनीहीन ग्रंथि। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अंतःस्रावी ग्रंथियों में नालिकाएं नहीं होती हैं, जिससे वे नालिका विहीन ग्रंथियां कहलाती हैं। तो इसे आप ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कटा हुआ थोड़ा, तो इसमें लिखा है थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि शरीर के किस भाग में स्थित होती है? दोस्तों किस भाग में स्थित होती है? गले में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंसुलिन किसे विनियमित करता है? दोस्तों इंसुलिन किसे विनियमित करता है, आपको ध्यान रखना है, रक्त शर्करा के स्तर को। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में इंसुलिन का उत्पादन कहाँ होता है? तो मानव शरीर में इंसुलिन का उत्पादन कहाँ पर होता है? आपको इसको ध्यान रखना है, अग्नाशय में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंसुलिन द्वारा किस बीमारी का उपचार किया जाता है? तो इसके द्वारा किसका उपचार किया जाता है? आपको इसको ध्यान रखना है दोस्तों, मधुमेह का, यानी कि डायबिटीज़ का। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित रासायनिक पदार्थ में से कौन सा अग्नाशय यानी पैनक्रियाज द्वारा स्रावित किया जाता है? तो कौन सा किया जाता है? इंसुलिन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अग्नाशय के बीटा कोशिका से इंसुलिन, अल्फा कोशिका से ग्लूकागोन, गामा कोशिका से सोमिस्ट्री सोमिस्टोस्टिन नामक हार्मोन निकलते हैं। तो आपको ये सब ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें से आपको मिलान करना है निम्नलिखित में से, तो आपको मिलान करना है दोस्तों। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? पी का हो जाएगा आपका सी से, और किसमें क्यू का हो जाएगा आपका ए से, एल डी स्ट्रॉन का हो जाएगा अधिवृक्क ग्लैंड से, और किसका आर का हो जाएगा आपका सी किससे, आर का हो जाएगा आपका डी से, प्रोलैक्टिन का पिट्यूटरी से, और एस का किससे होगा? एस का होगा आपका बी से, पेनियल मेलाटोनिन का पीनियल ग्लैंड से। तो इसमें ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर इसमें होगा आपका सी करेक्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, निम्न में से निम्न में से कौन सा हार्मोन पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा स्रावित नहीं किया जाता है? दोस्तों कौन सा नहीं किया जाता है, आपको इसको ध्यान रखना है, सोमोस्टोस्टेनिन। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो आपको यह ध्यान रखना है, ये गामा कोशिका से निकलता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, लैंगरहैंस का आइलेट्स किस मानव अंग में पाया जाता है? तो किस में पाया जाता है दोस्तों? ये अग्नाशय में। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पाचक एंजाइम नहीं है? तो कौन से विकल्प में पाचक एंजाइम नहीं है, आपको इसको बताना है दोस्तों। तो कौन सा? सुपर ऑक्साइड डिस्मुटेस। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेट की परत स्टमक लिविंग लाइनिंग में कुछ ग्रंथियों की कोशिकाओं से कौन सा एसिड स्रावित होता है? दोस्तों कौन सा होता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा अंग एक ग्रंथि नहीं है? तो इनमें से कौन सा अंग एक ग्रंथि नहीं है, आपको ध्यान रखना है पित्ताशय। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा हार्मोन मानव रक्त शर्करा की शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है? यहाँ मात्रा लिखा हुआ है, मात्रा को नियंत्रित करता है, तो कौन करता है? इंसुलिन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूरज की रोशनी के संपर्क में आते ही हमारी त्वचा सांवली हो जाती है, ऐसा किसकी उपस्थिति के कारण होता है? दोस्तों किसकी उपस्थिति के कारण होता है जी? मेलानिन के कारण। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव हाइपोथैलेमस ग्रंथि डैश होती है, तो क्या होती है? आपको इसको ध्यान रखना है, मस्तिष्क में उपस्थित होती है। तो मानव हाइपोथैलेमस ग्रंथि मान मस्तिष्क में उपस्थित होती है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के शरीर की वो ग्रंथि जो एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करती है, तो कौन करती है? आपको इसको ध्यान रखना है दोस्तों, अग्नाशय यानी कि पाचक ग्रंथि। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। मनुष्य के शरीर की अग्नाशय ग्रंथि जो एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करती है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में अग्नाशय पैनक्रियाज का एक भाग हो है, तो इनमें से कौन सा है? पाचन तंत्र। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों मानव शरीर में अग्नाशय पाचन तंत्र का एक भाग है, यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसकी प्रमुख विशेषता दोस्तों ये है कि एक अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है, आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा हार्मोन थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित नहीं होता है? तो कौन सा नहीं होता है दोस्तों, आपको ये बताना है, थाइमोसिन। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो थाइमोसिन क्या है?
थायराइड ग्रंथि से स्रावित नहीं होता है। ऑप्शन डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी ग्रंथि केवल यौवन तक सक्रिय रहती है? दोस्तों कौन सी रहती है, आपको उसको ध्यान रखना है, थाइमस। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एडीएच का पूरा नाम क्या है? तो एडीएच का पूरा नाम क्या होता है? Anti diuretic diuretic hormone, diuretic hormone. Option number इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के एंजाइम क्रिया को आसान कर देता है। तो किसकी क्रिया को आसान कर देता है, आपको इसको बताना है दोस्तों, पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को। तो जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को आसान कर देता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डैश अमाशय रस में पाए जाने वाला एंजाइम है। तो अमाशय रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, आपको ध्यान रखना है दोस्तों, पेप्सिन। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेप्सिन डैश में स्रावित होने वाला एंजाइम है। तो पेप्सिन किस में स्रावित होता है, आपको इसको ध्यान रखना है दोस्तों, अमाशय में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा हार्मोन युवावस्था के समय लड़कों में दिखाई देने वाली उपस्थिति में बदलाव लाता है? तो कौन सा लाता है? टेस्ट, टेस्टोस्टेरोन। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यौवनारंभ के दौरान श्वेत ग्रंथियां और वसा ग्रंथियों में स्राव बढ़ता है, इन ग्रंथियों से इस समय कौन सा तत्व स्रावित होता है? दोस्तों कौन सा होता है? श्वेत और तैल। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महिलाओं में मादा हार्मोन एस्ट्रोजन द्वारा स्रावित होता है। तो किसके द्वारा स्रावित होता है, आपको ध्यान रखना, अंडाशय द्वारा स्रावित होता है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डैश एंजाइम नहीं है। तो इनमें से कौन सा एंजाइम नहीं है, आपको ये बताना है। तो इंसुलिन, इंसुलिन क्या एक हार्मोन होता है, आपको इसको ध्यान रखना है, जो अग्नाशय ग्रंथि के बीटा कोशिका में बनती है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए आवश्यक है। दोस्तों क्या आवश्यक है? Iodine. Option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त में शर्करा शुगर के स्तर में वृद्धि का पता किसकी कोशिकाओं द्वारा चलता है? दोस्तों किसकी कोशिकाओं द्वारा चलता है? अग्नाशय की। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुरुष ग्रंथि में होने वाला स्राव में प्रवेश करता है। तो कौन करता है? मूत्र मार्ग में प्रवेश करता है। तो पुरुष ग्रंथि में होने वाला स्राव मूत्र मार्ग में प्रवेश करता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेस्टोस्टेरोन जो एक नर सेक्स हार्मोन है, संश्लेषित होता है। तो किसके द्वारा संश्लेषित होता है आपको इसको बताना है, बिरसर के द्वारा, यानी कि टेस्टिस के द्वारा। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डैश ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। तो किसे जाना जाता है? पीयूष ग्रंथि, यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड को। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? दोस्तों कहाँ पर स्थित होती है आपको इसको बताना है, मस्तिष्क के तले पर। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन बच्चे को जन्म, बच्चे के जन्म के बाद दूध बनने की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है? तो कौन करता है? प्रोलैक्टिन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, आपको इसको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे पहले नंबर पर आया था, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कौन सा होता है, एड्रीनलिन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था बायोलॉजी का पार्ट नंबर सोलह। आई होप आपने इसकी प्रैक्टिस अच्छे से की होगी। अच्छे से की है तो उम्मीद करता हूँ आपको आने वाले एग्जाम में ज़रूर हेल्प मिलेगी, तो आप इसकी प्रैक्टिस करते रहें। तो उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को Subscribe करना मत भूलो, चैनल ज़रूर Subscribe करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।